एक कमेंट्स मैंने रिसीव किया था इस टॉपिक के लिए, तो सर को मैं thanks करना चाहती हूँ कमेंट्स करने के लिए। नमस्ते दोस्तों, मैं Suman sharma आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने channel Suman Education hub में। एक कमेंट्स मैंने रिसीव किया था कि कोई Party है जिनको वो Sale भी करते हैं, उनसे Purchase भी करते हैं, तो उसकी Accounting उनको कैसे पास करनी है Tally Prime में। सपोज़ कीजिए कोई ऐसी Party है जिनसे आप Purchase करते हैं एंड अपने कुछ प्रोडक्ट उनको Sale भी करते हैं, तो कुछ लोग क्या करते हैं कि एक ही लेजर बनाते हैं, उसमें Sale Purchase करते हैं, पेमेंट रिसीव करते हैं। वैसे तो मैं आपको रिकमेंड नहीं करती हूँ कि एक ही लेजर के साथ, अगर आप कोई ऐसी Party है जिनको आप Sale भी करते हैं, जिनसे आप Purchase भी करते हैं, तो आप दो लेजर बनाइए, ये बेटर होता है। Purchase के लिए Purchase का लेजर के एंड में आपको Purchase मेंशन कर देना है और Sale में, Sale के लिए लेजर के एंड में ब्रैकेट में Sale मेंशन कर दीजिए। इससे पता चल जाएगा जब भी आप एंट्री रिकॉर्ड करेंगे Purchase एंड Sale की। बट फिर भी कुछ लोग एक ही लेजर का यूज़ करके करते हैं, तो अगर आप एक ही लेजर का यूज़ करके करते हैं तो कैसे आपको करना है ये मैं आपको आज के इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एंड आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी आप सभी लोगों से। अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हैं, न्यू व्यूअर हैं, तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। एंड मैंने एक और चैनल क्रिएट किया है इंग्लिश लैंग्वेज में, Suman Education hub उस चैनल का नेम है, तो प्लीज़ उस चैनल को भी सपोर्ट कीजिए सो दैट वो चैनल ग्रो हो सके एंड आप सभी लोग को मैं Accounting का वर्क इंग्लिश लैंग्वेज में भी सिखा सकूँ। तो चलिए आज का इस जो वीडियो है उसको स्टार्ट कर लेते हैं।
गेटवे ऑफ Tally से हमें बी प्रेस करना है एंड राइट हैंड साइड से यहाँ पे मैंने Purchase वाला वाउचर सेलेक्ट कर लिया है। सबसे पहले मैं आपको शो करूँगी Purchase की एंट्री करके। तो यहाँ से ऑल्ट सी प्रेस करके जो Party का लेजर है वो हम क्रिएट कर लेंगे। तो यहाँ ऑलरेडी क्रिएटेड है, मैं आपको शो करती हूँ। इसका लेजर हम क्रिएट करेंगे सन्ड्री क्रेडिटर्स के अंडर में। अब ये सेम लेजर का यूज़ करने वाले हैं हम Sale एंड Purchase के लिए। तो आप चाहें तो सन्ड्री क्रेडिटर्स में रख सकते हैं और आप चाहें तो सन्ड्री डेटर्स में रख सकते हैं, क्योंकि एक ही लेजर का यूज़ हम दोनों जगह करने वाले हैं, तो किसी एक ग्रुप में आप इस लेजर को क्रिएट कर सकते हैं। अब इसके बाद यहाँ पे सपोज़ कीजिए कि कोई भी प्रोडक्ट मैं आपको शो कर देती हूँ, सिर्फ आपको एग्जांपल के लिए मैं यहाँ पे समझा रही हूँ। तो यहाँ कोई भी एक प्रोडक्ट हम ले लेते हैं, क्वांटिटी रेट जो भी है, जिस भी अकॉर्डिंग आप Purchase करते हैं वो सारी इंफॉर्मेशन फिल करके इसके ऊपर टैक्स अप्लाई कर दीजिए और इसको हम सेव कर देते हैं। तो यहाँ पे हमने Purchase की एंट्री जो है वो कंप्लीट कर लिया है। अब हम करेंगे सेम Party को Sale, क्योंकि क्या होता है कि कुछ लोग होते हैं एक ही लेजर को यूज़ करते हैं Sale एंड Purchase दोनों में। तो यहाँ पे हमने Purchase कर लिया है। अब यहाँ राइट हैंड साइड से सेल्स वाला वाउचर हम सेलेक्ट कर लेंगे, डेट चेंज कर लेंगे एंड Party अकाउंट नेम में सेम Party का लेजर हमें सेलेक्ट कर लेना है।
और जो हम सेल करेंगे वो प्रोडक्ट हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे, क्वांटिटी एंड रेट। उसके बाद इस इनवॉइस के ऊपर हम टैक्स अप्लाई कर देंगे तो ये इनवॉइस भी कंप्लीट हो जाएगा। यानी कि पहले हमने Purchase किया, उसके बाद हम यहाँ पे Sale कर रहे हैं सेम Party को। तो यहाँ हम इस लेजर को और सेल्स का जो वाउचर हमने किया है इसको हम सेव कर लेंगे। सेव करने के बाद मैं आपको शो करती हूँ। सपोज़ कीजिए जिस Party से हमने Purchase किया उसी Party को हमने Sale भी किया और कुछ पेमेंट भी हमने किया। तो पेमेंट करने के लिए यहीं से राइट हैंड साइड से आपको पेमेंट वाला वाउचर सेलेक्ट कर लेना है। अब हम यहाँ पे सेम Party को पेमेंट कर रहे हैं तो उसका लेजर हमें सेलेक्ट कर लेना है। और सपोज़ कीजिए टेन थाउजेंड की पेमेंट हम कर रहे हैं तो टेन थाउजेंड हम Party के लेजर को डेबिट कर देंगे। कैश के थ्रू कर रहे हैं या फिर आप अपने बैंक से कर रहे हैं तो वो लेजर यहाँ पे हो जाएगा क्रेडिट। तो यहाँ पे अगेंस्ट रेफरेंस में आप एडजस्ट कर सकते हैं कि किस इनवॉइस के अगेंस्ट में कर रहे हैं और यहाँ पे कैश या फिर बैंक का जो लेजर है वो हो जाएगा क्रेडिट। अब हम इसको सेव कर लेते हैं। तो यहाँ अब मैं आपको Party का लेजर अगेन ओपन करके शो करती हूँ सो that मैं आपको समझा सकूँ कि कैसे ये शो होगा लेजर में। तो क्लिक करते हैं, गो टू में हम क्लिक करेंगे और यहाँ से हम ओपन कर लेंगे Party का लेजर। यहाँ से क्लिक करना है आपको लेजर रिपोर्ट्स में, then laser vouchers में, एंड यहाँ से मैंने अंजलि इंटरप्राइज का लेजर क्रिएट कर, ओपन कर लिया है। अब आप यहाँ देख सकते हैं सबसे पहले हमने Purchase किया, उसके बाद हमने Sale किया और कुछ पेमेंट कर दिया है। अब आउटस्टैंडिंग में आपको थर्टीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड शो हो रहा है जो कि आउटस्टैंडिंग है, इतना हमें पे करना है। तो यहाँ इस तरीके से जो हमने पहले Purchase किया था थर्टी फाइव थाउजेंड समथिंग का, थर्टी फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड का, उस Purchase को यहाँ पे सेल इनवॉइस में एडजस्ट हो चुका है और उसके बाद हमने पेमेंट किया है, वो एडजस्ट होने के बाद जो बैलेंस बचता है थर्टीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, वो हम Party को पे करेंगे। तो Party को चलिए पे कर लेते हैं। पेमेंट वाला वाउचर सेलेक्ट करने के बाद Party का लेजर हो जाएगा डेबिट। जो भी आउटस्टैंडिंग बैलेंस है हम पूरा पे कर देंगे। कैश में करेंगे तो कैश, बैंक से करेंगे तो बैंक क्रेडिट हो जाएगा। अब आप देख सकते हैं Party का लेजर नील हो चुका है। अगर सेम Party से आप सेल Purchase करते हैं तो इस तरीके से आपको एंट्री करनी है Tally Prime में।
डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेकआउट करना ना भूलिएगा, वहाँ मैं Accounting एंड टैक्सेशन से रिलेटेड मैक्सिमम वीडियोस के लिंक प्रोवाइड कर दूंगी। उन सारे वीडियो को आप वॉच कर सकते हैं। अगर आप अपनी Accounting के वर्क को और इम्प्रूव करना चाहते हैं, स्किल को और शार्प करना चाहते हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को डेली बेसिस पे फॉलो कीजिए, वॉच कीजिए, सो that आप देख सकें, अपने Accounting से रिलेटेड नॉलेज को अपग्रेड कर सकें, इम्प्रूव कर सकें। I hope ये जो वीडियो मैंने आप लोग के साथ शेयर किया है, ये वीडियो आप सभी लोग के लिए हेल्पफुल रहा होगा। Thank you and keep watching.